Hi everyone, I am advocate Sapna Kaushik और आज हम डिस्कस करने वाले हैं कि किसी भी माता या पिता से उस बच्चे की कस्टडी इस आधार पर वापस मांगी जा सकती है कि दूसरा पार्टनर जिसके पास बच्चा है उससे ज़्यादा, उस पेरेंट से ज़्यादा पढ़ा लिखा या ज़्यादा कमाता है या उसने दूसरी शादी कर ली है तो दोनों पार्टनर मिलकर उस बच्चे को ज़्यादा अच्छी परवरिश दे सकते हैं। क्या सिर्फ इस आधार पर दूसरे माता पिता से बच्चे की कस्टडी मांगी जा सकती है? आज हम इसको डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले एक और इम्पॉर्टेंट बात कि अगर आपने हमारा यूट्यूब चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपको ऐसे ही लीगल अपडेट्स दे सकें। अक्सर हमारे पास ये सवाल आता है कि हमारा पार्टनर जैसे कि अगर बच्चे की कस्टडी माँ के पास है तो पिता माता से ज़्यादा पढ़ा लिखा है या अच्छा कमाता है, क्या इस आधार पर माँ से बच्चे की कस्टडी ली जा सकती है, या फिर वाइस वर्सा कि पिता से ज़्यादा माँ पढ़ी लिखी है या माँ ज़्यादा अच्छा कमाती है, इस आधार पर पिता से बच्चे की कस्टडी माँ ले सकती है। ये सवाल अक्सर हमारे पास आता है, इसको आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। कर्नाटका हाई कोर्ट ने रिसेंटली एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला दिया जिसमें उन्होंने एक पिता की पिटीशन जो उन्होंने डाली थी, फैमिली कोर्ट ने एक ऑर्डर दिया था कि बच्चे की कस्टडी माँ के पास रहेगी। बेंगलोर की एक फैमिली कोर्ट ने जजमेंट दिया कि बच्चे की कस्टडी माँ के पास रहेगी। पिता ने इसी फैमिली कोर्ट के ऑर्डर को चैलेंज करते हुए हाई कोर्ट में पिटीशन डाल दी, कर्नाटका हाई कोर्ट में। कर्नाटका हाई कोर्ट ने ये कहा कि सिर्फ इस आधार पर कि पिता ने दूसरी शादी कर ली है और उस दूसरी माँ ने, स्टेप मदर ने कोर्ट में एफिडेविट दिया कि वो बच्चे का बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगी, इस आधार पर या इस आधार पर कि पिता माँ से ज़्यादा पढ़ा लिखा है और ज़्यादा अच्छा कमाता है, वो बच्चे को अच्छी परवरिश दे सकता है और अच्छा फाइनेंशियल सपोर्ट दे सकता है, सिर्फ इस आधार पर बच्चे की कस्टडी माँ से लेकर पिता को नहीं दी जाएगी। क्योंकि अभी तक जब तक बच्चे की कस्टडी माँ के पास थी, माँ ने बच्चे का बहुत अच्छे से ध्यान दिया, बहुत अच्छे से परवरिश की और बच्चे से जब पूछा गया तो बच्चे ने भी ये कहा कि वो अपनी माँ के साथ रहना चाहता है। तो ऐसे केस में जहाँ पर पिता ने दूसरी शादी कर ली है और उसके पास दूसरी वाइफ से एक बच्चा भी है, बेशक बच जो स्टेप मदर है उसने ये कहा कि मैं बच्चे का अच्छे से ध्यान रखूंगी, लेकिन सिर्फ इस आधार पर कि दूसरी माँ ने एफिडेविट दे दिया है, सौतेली माँ ने, या फिर बच्चे के फादर का ये कहना कि मैं उसकी माँ से ज़्यादा पढ़ा लिखा हूँ, उससे ज़्यादा कमाता हूँ, सिर्फ इस आधार पर बच्चे की कस्टडी पिता को नहीं सौंपी जा सकती। क्योंकि अल्टीमेटली कोर्ट का ऑब्जेक्टिव ये देखना होता है कि बच्चे की अच्छी परवरिश कौन कर सकता है, बच्चे का ध्यान कौन ज़्यादा रख पा रहा है। यहाँ पर माँ ने बच्चे की परवरिश बहुत अच्छे से की थी, बच्चे की एजुकेशन का वो ध्यान रख रही थी, बच्चे को प्रॉपर सारी केयर दे रही थी, और यहाँ पर अगर बच्चे की कस्टडी माँ से लेकर पिता को दे दी जाए तो ये माँ के साथ भी अन्याय होगा, क्योंकि पिता ने दूसरी शादी कर ली है, उनके पास ऑलरेडी दूसरी वाइफ से एक बच्चा है, तो भले ही वो ज़्यादा कमाते हैं, ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, लेकिन माँ भी बहुत अच्छे से ख्याल रख रही है।
और पिता ने, क्योंकि बच्चे का जो मेंटेनेंस कोर्ट ने फिक्स किया था उन्होंने नहीं दिया, बाद में उन्होंने सत्तर हज़ार रुपये हालाँकि दिए, लेकिन कोर्ट ने कहा कि वो बच्चे की परवरिश के लिए पैसा रोक रहे थे ताकि माँ को थोड़ा ट्रबल में लाया जा सके। और यहाँ पर माँ ने सारे एलिगेशंस को छोड़ते हुए, सिर्फ इसलिए कि शांति बनी रहे, उन्होंने सारे एलिगेशंस को छोड़ दिया और सिर्फ अपने बच्चे के ऊपर ध्यान केंद्रित किया। इसलिए बच्चे की कस्टडी माँ को देना ज़्यादा सही होगा। हालाँकि पिता के पास विजिटेशन राइट रहेंगे, वो अपने बच्चे को मिल सकते हैं, लेकिन बच्चे की कस्टडी माँ के पास रहेगी। भले ही पिता ज़्यादा पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा कमाते हैं, लेकिन पिता को बच्चे की मेंटेनेंस के लिए पैसे माँ को देने पड़ेंगे और बच्चे की कस्टडी भी माँ के पास रहेगी। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण ये नहीं होता कि कौन ज़्यादा कमाता है, कौन ज़्यादा पढ़ा लिखा है। अल्टीमेट गोल ये है कि बच्चे का भविष्य किसके साथ ज़्यादा सुरक्षित है, बच्चा किसके साथ सुरक्षित महसूस करता है, बच्चे का भविष्य किसके साथ ज़्यादा अच्छा है। जैसे कि इस केस में हुआ जहाँ पर बच्चे की परवरिश माँ बहुत अच्छे से कर रही थी, उनको पैसे पिता से दिलवाए गए। ये केस था मोहम्मद मुश्ताक जी के वर्सेस आयशा बानो का, जो कि बेंगलोर फैमिली कोर्ट से डिसाइड हुआ, बाद में उसे चैलेंज किया कर्नाटका हाई कोर्ट में। कर्नाटका हाई कोर्ट ने यहाँ पे इस पिटीशन को डिसमिस कर दिया जो बेंगलोर फैमिली कोर्ट को चैलेंज कर रहे थे। आपको ये वीडियो कैसा लगा और आप किन और मुद्दों पर वीडियोस चाहते हैं, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताएँ।